हेलो स्टुरेंट्स तो आज बहुत दिनों के बाद जो है मैं आपके लिए पचास कोश्चन की सीरीज लेके आ रहा हूं और अब जो अपकमिंग एक्जाम है वह 26 नौंबर को अधिसाशी अधिकारी यानि एक्जिक्यूटी ओफिसर का और जिसमें आराई का पद भी है रेव इसके अलावा जल्दी जो है बोर्ड पे भी आपको पढ़ा जाएगा उसके लिए सेट अप लगभग एक हफते में तयार होगा ठीक है तो फिलाल मैं आपके लिए ये स्क्रीन रिकॉर्ड वाले वीडियो लेके आऊंगा ठीक है तो कॉश्चन आपको अगर सही लगे या इसमें आप अपना सुझाओ भी दे सकते हो और इन कॉश्चन को आप सेयर भी कर सकते हो तो देख लेते हैं सबसे पहला कॉश्चन है मातंग रिशी की गुफा का है तो ये सौल कॉश्चन से राइट आंसर पे जो है टिक लगाओ है पहले से जैसे कि आप देख रहे हो तो ये है उत्तरकासी में ठीक है तो मैं अब सीधा कॉश्चन और आंसर बोलूँगा तो पचास कॉश्चन का आपका क्यूक रिवजन होगा बहुत कम समय में ठीक है तो केवल काम की बात ही की जाएगी केवल प्रस्ण और उसके आंसर ठीक है नेक्ट है मसूरी देहरादून व उत्राखंड किशान आयो कब बना ये बना है 2016 में चौथा प्रस्ण है कोड़द्वार नगर पालिका की स्थापना कब हुई ठीक है कोड़द्वार नगर पालिका तो ये हुई है 1951 में अगला है भिलंग ताल कहा है भिलंग ताल है ऑप्सन है उत्तरकासी चमोली रुद्र पर्याग या कोई नहीं तो इसका वजाएगा चौथा उपसन यानि की टेहरी में भिलंग ताल है टेहरी में अगला मैक तोली ग्लेशर तो ये सारे कॉमन कोश्चन है जो आपने बियस्ने की बुक में भी पढ़े हैं अगर आपने उत्राखंड थोड़ा भी पढ़ा है तो व्यास गुफा बुखा है मुचकंद गुफा है तो गुफाएं जो हैं वो काफ ज्यादा बदरिनात के आसपास है जोनी चमॉली जिले में हैं तो ङा मिलं घ्लेशर की मिलंग लिश्यर की लंबाई कितनी है मिलंग डेशर जौह है वो है si shoulder किलोमेटर चा मिलंग या परवत पार्वति कुंड का है तो ये जनपद का सीधा बताना आपको पार्वति कुंड है पिथोरगड जिले में पिर पंच केदार में से कितने चमोली में ठीक है तो पंच केदार में आ जाते हैं आपके पांच आते हैं तो इसमें से दो चमोली में तीन रुद्र परियाग जिले मे कलपिस्वर और रुद्रनाथ ये दोनों चमोली में हैं और जो बाकी बचे हैं जैसे तुंगनात, मद महिश्वर और केदारनाथ ये हैं रुद्र पर्याग जनपद में ग्यार्वा प्रस्ण है राज्य जैव विवित्ता बोड का गठन कब वहा तो ये वहाई 2006 में ठीक नेक्स्ट है कुंजडी वन आंदोलन कब वा था कुंजडी वन आंदोलन जो हुआ है वह अथद 1904 फिर आयायम की स्थापना कब विया काशिकपुर में तो उत्राखण में एक ही जो है बारतिय प्रबंदन संस्थान है जिससे हम बोलते हैं इंडियन इस्ट्यूट ऑफ म य्मुना की साइक प्रफंदनगर के पहले कुल पती कौन थे इते डॉक्टर ऐंथोनी पार्कर टीक है पंतनगर जो की इस एक निस सॉसौ शाथ में बनाए और इसको सदिक्त करांती है जो हरित करांती है चाइं तो हरित करांती में इस बस्ती शिएका बहुत योगकदान र कि किस क्रम का यह आयाइटी बना था तो यह बना था कि 2001 में सातों आयाइटी भारत का अगला है MKP की स्थापना तो इसका प्रस्ण पिछले वीडियो परिक्षा में भी आया था जो पेपर कैंसिल वे थे किस थापना किस ने की तो वह महादेवी भठनागर ने की थी 1902 में इं ठीक है तो अध्यक्षता भी याद रखनी है यह भीम सिंग की अध्यक्षता में डिबिटिंग क्लब अल्मोडा का बना था बीसमा प्रस ने ने निताल को ही लिस्टेशन का दरजा कब दिया गया तो ने निताल जो है परसेद ही लिस्टेशन है उत्राखन में और यह है 1996 में नेक्स्ट कोश्चन आगया चमपावत में कितनी विधानसभाद छेत रहें तो दो विधानसभाद छेत रहें चमपावत जनपद में फिर है सारदा नहर कब बनी थी यह 1928 बहुत सारे ऐसे कोश्चन है जिनके आंसर आपके डारेक्ट एयर के फॉर्म में आपको याद रखना है तो जितने जादा आप ऐसे एयर याद करोगे उतना कोश्चन आपका बनेगा तो यह मान के चलोगी 20 से 25 या 30 तक भी मैक्सिमन कोश्चन इस टाइप के आ सकते हैं जिसमें आपको एयर या आँकड़े उसमें आपको याद रखने आदित्यदेव साथी का मेला कहा लगता है तो यह लगता है पार्टी नामा का स्थान पर चमपावत में पार्टी आदित्यदेव साथी नेक्स्ट है मायवती असरम का बना यह भी चमपावत में अठारसो निन्याणवे में पिर कोट माई मेला यह बागिस्वर में हिल जात्रा उत्सव किसकी देन माना जाता है यह है मैपाल की देन और यह परिष्छा में आ चुका है ठीक है फिर है गैर धार बुग्याल यह मुंसियारी पितर अगड़ एरीज जो संस्थान है इसको स्वायत संस्थान यानि और्टोनॉमस बॉड़ी कब बनाए गया एरीज को बनाए गया था 2004 में अगला आगया शीतला माता का मंदिर कहा है शीतला माता का मंदिर कहा है यह है रानी बाग में फिर है नैनिताल में कितनी विधान सभा है तो यहाँ पे च्छै विधान सभा फिर मीजर सैतान सिंग का संबंध किस से है ठीक है तो भारत चीन युद्ध के समय इनको परमविर गुमाव रजिमेंट की तेर्वी बटालियन से हैं फिरे सोमना सर्मा का सम्मन्द तो ये थे फौर्थ कुमाव से थी तो चौथी बटालियन कुमाव रजिमेंट की जो है और पूरे भारत में इनको पहला परमविर चक्र परदान किया गया था ठीक है इन्होंने जो है सीनगर हवाई एड़ी की रक्षा की थी तो उसके लिए इनको मिला था परमीर चक्र फिर है बानरी मंदिर कहा है उत्राखन में यह पढ़ता है अलमोडा जिले में फिर है नेक्स्ट आगया है सरवादिक नलकूप सिंचित भूमी वाला जिला हरिद्वार है लंड़ोर के अंतिम राजा की मिट्थियों के बाद रूड की किसके अधीन कर दिया गया तो यह थे र तो यह भी उत्राखन का ग्राम में विकास संस्थान का है यह है रुद्रपूर याद रखना है पिर नाट्टेम संगीत अकादमी के स्थापना यह दो हजार दो में नेक्स्ट आगया इंजिनेर्स का मक्का किसे कहते हैं तो इंजिनेरिंग का सबसे महत्तों स्थान जो है उत्राखन में कौन सा है यह है आयाटी रूड की फिर गोर्खा काल में दास मंडी या दास विकरी का केंदर कहा था यह था भीम गोड़ा ठीक है जो दास जो है जो विक्ति कोई करनी दे पाता था तो उसको दास के रूप में हर्दिवार में बेज दिया जाता था ठीक है अधिकतम दस रूपे तक में उसकी बोली लगती थी अगला तिलका देवी का मेला यह टिहरी में कौन सा विधान सभा छेतर ऐसी के लिए आ जार ऐसे जनपदें जो ना किसी अन्य राज्य या अन्य देश की सिमा से लगते हैं तो इन्हें बोलते हैं आंतरिक जी ले नेक्स्ट आगिया तारा कुंड यह है पाड़ी में तारा पहाड पिथरगड और तारा ताल अल्मुड़ा तो तीनों याद रखनें देगो तारा जमुना की साहिक ने दिये लिके कमलगाड है जमुना की साहिक ने दी तो यह होगे आपके 50% उत्रा खंड के और इसी तरह बाकी प्रस्ट जैसे की करंट इवेंट्स के होगे या अधर होगे इंपॉर्टन कोश्ट जी एस के तो वह भी लेके आएंगे आपके लिए और जवारे वो आ रहा है ठीक है तो दिपावली की भी आप सभी को बहुत बहुत रुपकाम ना है